Hello friend, welcome to my channel. आज आपको दिखाना चाहती हूँ कि 20 दिन पहले बरगद में कलम बांधे थे, उसमें जड़ निकल आई है। आपको दिखाना चाहती हूँ कि कलम में जो जड़ निकली है उसको कहाँ से काटना चाहिए और कैसे लगाना चाहिए। ये कलम जो बाँध के तैयार करी हूँ, यहाँ आप देख सकते हैं कि ये बाहर से गांठ के पास से दूसरा कला निकल आया है। इसको ऐसे काटना चाहिए कि ये दूसरा कल्ला जो निकला है वो कटना नहीं चाहिए। इसको यहीं से कट करके और इसको लगाएंगे। कलम जो बांधे थे उसको काट लिए हैं। अब यहीं बगल से जो दूसरी गांठ थी, यहाँ से देख रहे हैं ये दूसरा शाखा निकल आया है। अब ये तैयार हो गया। ये कलम काट लिए हैं। अब इसको चल रहे हैं लगाने, बताने चल रहे हैं कि कैसे इसको लगाया जाएगा। ये कलम जो बांधे थे इसमें से ये धागा खोल के निकालना है। इस धागे को खोल देंगे और ये पन्नी जो लपेटी हुई है इसको भी निकाल के इस धागे को निकाल करके अलग कर देना है। उसके बाद ये जो पन्नी लपेटी हुई है इसको धीरे से निकालना है कि उसमें जो मिट्टी लगी हुई है, जड़ निकली हुई है, वो निकलना नहीं चाहिए। बहुत आराम से ये पन्नी निकाल लेना है। अगर पन्नी तेज़ी से निकालेंगे तो आपकी जड़ टूट सकती है। बहुत आराम से इसका पन्नी निकालना चाहिए, नहीं तो ये जड़ जो निकली हुई है ये टूट जाएगी। इसमें ये काफ़ी जड़ निकल आई है। अब इसको लगाने के लिए ये मिट्टी तैयार करके रखे हैं। इसमें बढ़नी, गोबर का खाद, मिट्टी बराबर का मिला के रखे हुए हैं। भुरभुरी मिट्टी होनी चाहिए।
कंकड़ उंकड़ ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अब इसको आप चाहे गमले में लगाएँ या पॉलीथीन में लगाएँ, ज़मीन में लगाना चाहें, ज़मीन में लगाएँ, आप कहीं भी लगा सकते हैं इसको। इसको दो लीटर की पॉलीथीन है, इसमें लगाने चल रहे हैं। और लगाने के बाद इसको एक हफ़्ते तक छाए में रखना है। अगर डायरेक्ट धूप में रख देंगे तो जड़ जो निकली हुई है, जड़ सूखने लगेगी। तब तक इसको छाए में रखना है। जब तक कि ये जिस मिट्टी में हम लगा रहे हैं, उस मिट्टी में इसकी जड़ फैल न जाए, तब तक इसको छाए में रखना है। और पानी इसमें बहुत हल्का डालना है। अगर पानी ज़्यादा डाल देंगे, इसके जड़ें जो हैं, तने जो हैं, ये सड़ जाएँगे। क्योंकि बहुत पतली पतली डा, इसमें जड़ निकलती हैं, ये सड़ जाएँगी। इसमें दूध होता है, इसलिए ज़्यादा पानी की आवश्यकता नहीं पड़ती है। अब इस लगाते समय नीचे का पत्ते जो हैं, इसको कट कर देना चाहिए। इस पत्ते को कट कर दिए। अब ऊपर ये तीन पत्ते हैं और ये नए शाखाएँ निकली हैं, ये आगे फिर बढ़ते ही जाएँगे पत्ते। अब इसको सीधा रख के लगाना है, टेढ़ा नहीं। अगर आपका कलम टेढ़ा है तो उसको थोड़ा झुका के सीधा करके लगाओ, कैसे लगे सीधा है, टेढ़ा नहीं है। टेढ़ा लगाने से क्या होगा कि ये जब और बड़ा होगा तो ये टेढ़ा होता जाएगा। सीधा लगाने से बड़ा होगा, बिल्कुल सीधी, सीधा पेड़ तैयार होगा। आप चाहे इसको कहीं भी लगा सकते हैं। लोग बार पूजा भी करते हैं। बहुत अच्छा होता है बरगद घर में लगाना। पीपल तो नहीं लगाना चाहिए, पर बरगद लगाना बहुत अच्छा होता है। बरगद में कहते हैं भगवान का वास होता है। बरगद लगाना बहुत अच्छा होता है।
हमारा कलम तैयार हो गया था, हम ये लगा लिए हैं। आशा करते हैं कि आप लोग भी लगाएँगे। पेड़ लगाना बहुत अच्छी बात होती है। पेड़ लगाना, पेड़ का सेवा करना, एक समझ लो कि एक बच्चों को सेवा कर लिए। अगर सभी यही सोच ले कि एक एक पेड़ लगा दें तो जो पेड़ इतने कट गए हैं, बारिश नहीं होता, पेड़ लगाना कितना अच्छा लगता है, कितनी खुशी होती है, कितना सुकून मिलता है। पेड़ लगाना बहुत अच्छी बात है। अगर आप लोगों के पास जगह हो, ज़मीन हो तो आप कोई भी चीज़ का पेड़ लगा सकते हैं, फल हो, ऐसे ही हो। अगर नहीं है तो आप छोटा से गार्डन बना लीजिए। गार्डन में अपना फूल पत्ती लगाइए, उसका सेवा करिए। सुबह के पहर उसमें टहलने निकलो, कितना अच्छा लगता है। हमारे यहाँ तो नर्सरी है, हम इसी में लगे रहते हैं, लगाते रहते हैं, बातें करते रहते हैं, हँसते रहते हैं, बोलते रहते हैं इन पेड़ों से। अगर आप लोग भी करेंगे इस तरह, एक लगाव हो जाएगा। पेड़ लगाने में जितनी खुशी होती है, पेड़ धीरे धीरे जितना बढ़ता है उतनी खुशी होती कि हाँ हमने ये पेड़ लगाया था, आज इतना बड़ा हो गया, आज फल देने लगा।
तो कैसी लगी दोस्तों ये वीडियो? अच्छी लगी हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए, अपने दोस्तों में शेयर करिए और आप लोग भी पेड़ लगाइए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। आप हमारे चैनल में नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और शेयर और लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। Thank you.